आज मैं आपको ये बॉर्डर का डिज़ाइन बता रही हूँ। तो इसके लिए आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने डायमंड बनाया। तो सबसे पहले हमें इस तरह से जस्ट डायमंड के पास जो ये ट्रायंगल है, यहाँ पे मैंने नीडल को निकाल लिया। अब हमें यहाँ से यानी इन तीनों के बीच में इस तरह से नीडल को यहाँ पे डालना है और पॉइंट के पास से जो ट्रायंगल का शेप है यहाँ पे निकाल लेना। अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ पे इसी तरह से देखिए पहले से ही मैंने सेंटर बनाया, यहाँ पे नीडल को डालेंगे और थ्रेड को हमें आगे रखना है। और फिर हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए नीडल को यहाँ पे डालते हुए हम थ्रेड को आगे रखेंगे। फिर हमें यहाँ पे आना, तो बस इस वाले थ्रेड के बीच से हमें नीडल को इस तरह से निकाल लेना और ठीक यहाँ पे इस तरह से हमें नीचे डाउन कर लेना है। और उसके बाद अब हम इस तरह से सेंटर में अपने नीडल को निकाल लेंगे। और उसके बाद अब हमें यहाँ आना है। तो देखिए यहाँ से हमें पहले वाले थ्रेड के ये जो पॉइंट था इसके बीच से नीडल को निकाल लेना, फिर ये पहला वाला थ्रेड उठाना है और फिर यहाँ से यहाँ आना है। तो ये ये पॉइंट में नीडल को निकालेंगे, फिर से पहला वाला जो थ्रेड है यहाँ पे इसे उठा लेना है। फिर हमें यहाँ आना है, यहाँ भी इस पॉइंट के बीच से नीडल को निकालेंगे और ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे हमें उठा लेना है। तो फिर हमें यहाँ आना है, यहाँ भी इसके बीच से नीडल को, यानी एक एक करके हमने चारों पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लिया और ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे हमें उठा लेना है और उसके बाद ठीक हमें इस तरह से यहाँ पे डाउन कर देना है। और फिर हम यहाँ आएंगे, तब इसके जस्ट ये बगल वाला हमें यहाँ आना है। तो यहाँ भी इसी तरह से जैसा कि मैंने इसे बनाया था इसे भी इसी तरह से एक एक करके हमें हर ये जो डायमंड शेप है इसे बना लेना। बहुत सिंपल है और बहुत सुंदर लग रहा है। आप देख रहे हैं बहुत सिंपल सा बॉर्डर का डिज़ाइन है। ये दिखने में जितना सुंदर है इसे बनाना उतना ही आसान है। आप अपने पसंद का यहाँ कोई भी कलर ले सकते हैं। बस इस तरह से देखिए। और फिर हमें ठीक यहाँ पे नीडल को डालते हुए जस्ट इसके सेंटर में इस तरह से निकाल लेना है। और फिर अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे पहले वाले पॉइंट के बीच से, फिर ये पहला वाला थ्रेड उठाएंगे, फिर हमें यहाँ आना है। यहाँ भी इसी तरह से देखिए पहला वाला थ्रेड उठाएंगे और फिर हमें इसके बीच से नीडल को निकाल लेना है और फिर से ये पहला वाला थ्रेड उठाएंगे और फिर हमें यहाँ आना है।
और फिर से पहला वाला थ्रेड उठा लेना है और इसके बाद इस तरह से देखिए हमें सेंटर में नीडल को डाल देना है और इसी तरह से अब हम यहाँ पे बना लेंगे। तो बस इसी तरह से एक एक करके हमें इन सबको बना लेना है। अब हम इसे बनाएंगे। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, मैंने इसे बहुत बार बनाया है। तो इस तरह से देखिए हमें यहाँ पे नीडल को निकाल लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ से यहाँ आना, तो ठीक इसके और इसके सामने इस तरह से नीडल को हमें निकालना है और फिर यहाँ से अब हम यहाँ आएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीन कलर का इस्तेमाल किया। आप चाहे तो दो कलर से भी बना सकते हैं या इसे हर तरह से कलरफुल भी बना सकते हैं। जैसे हर डायमंड को आप अलग-अलग कलर से भी बना सकते हैं। तो अब हम यहाँ आएंगे और फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है, फिर यहाँ आएंगे, फिर हमें इसके बीच से इस तरह से ठीक यहीं पे नीडल को डालते हुए हमें यहाँ पे निकाल लेना है। सेम जगह पे नीडल को डालेंगे और जो ये मेरा पॉइंट है यहाँ पे हमें निकाल लेना है। तो फिर अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे। ध्यान रखेंगे कि हमें पहले और दूसरे स्टेप में थ्रेड को थोड़ा सा टाइट रखना है, लूज नहीं रखना है। तो फिर हमें यहाँ से यहाँ और फिर हम यहाँ से, तो देखिए इस तरह से यहाँ आएंगे, यहाँ भी हमें इसे उठाते हुए यहाँ से यहाँ और फिर हमें यहाँ से यहाँ आएंगे। तो बस जैसे जैसे आपका ग्राफ जा रहा है आपको वैसे वैसे जाना। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया था, अब यहाँ से नीडल को निकालते हुए हमें ठीक यहाँ पे नीडल को डाउन कर लेना है। फिर हमें यहाँ पे निकालना क्रॉस के पास और इस तरह से हमें अब फिलिंग कर लेना। तो पहले हम सेंटर में आएंगे, फिर यहाँ डाउन में आना है और यहाँ पे एक एक करके हमें तीनों पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लेना है। फिर हमें आना यहाँ भी इसी तरह से और यहाँ से यहाँ, और फिर एक एक करके हमें ये पहला है, पहले के नीचे से, फिर ऊपर से, फिर नीचे से, फिर नेक्स्ट अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी देखिए पहला वाला जो थ्रेड है इसे उठा लेना है और यहाँ से यहाँ आना है। तो फिर यहाँ भी इन तीनों क्रॉस के बीच से हमें नीडल को निकाल लेना है।
और फिर से हमें यहाँ भी पहला वाला थ्रेड उठाना है। एक एक करके हमें इन तीनों पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लेना। फिर से यहाँ पे डाउन अप डाउन अप कर लेना है। ध्यान रखना है कि अभी थोड़ा सा थ्रेड को हमें लूज रखना है। और फिर से यहाँ तीसरा वाला थ्रेड उठाएंगे। फिर पहले वाले थ्रेड को उठाना है, फिर यहाँ से अब हमें यहाँ आना है और एक एक करके हमें इन तीनों पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लेना है। फिर यहाँ भी इसी तरह से, और जब भी चार थ्रेड हो जाए इस तरह से तो बस आपको डाउन अप डाउन करके नीडल को निकाल लेना है। फिर यहाँ भी इसी तरह से देखिए डाउन अप अप। फिर हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से, और यहाँ भी हमें एक एक करके इन तीनों पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लेना है। फिर ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे उठाएंगे, फिर से हमें यहाँ आना है, पहला वाला थ्रेड उठाना है। और यहाँ से इसी तरह से फिर से पहले वाले थ्रेड के नीचे से, फिर ऊपर से, फिर यहाँ पे इस तरह से हमें ये थ्रेड उठाते हुए ठीक यहाँ पे हमें नीडल को डाउन कर लेना है। तो देखिए मेरा ये डिज़ाइन यहाँ पर बनकर तैयार है और आप देख ही सकते हैं ये बॉर्डर बनने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।